नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर लिपिका मेहता है। विटामिन D3 की अगर कमी है तो उसको कैसे पूरा करें, यह क्वेश्चन सबके दिमाग में चलता रहता है कि क्या हमें सप्लीमेंट्स लेने ही पड़ेंगे, क्या सप्लीमेंट्स के अलावा कोई रास्ता है, या फिर सप्लीमेंट्स क्या हैं, क्या वो बॉडी में, हमारी बॉडी में जाकर वो क्या करने वाले हैं, और साथ में क्या सप्लीमेंट्स लेना चाहिए, क्या विटामिन D3 की कमी कैसे पूरी हो सकती है नेचुरल प्रोडक्ट्स के थ्रू भी, और क्या क्या सप्लीमेंट्स में किस टाइप ऑफ सप्लीमेंट आपको लेना है, टैबलेट, लिक्विड, क्या आपके लिए सही रहेगा, आज इस वीडियो में हम यह जानेंगे। सो, सबसे पहले विटामिन D3 के जो सप्लीमेंट्स हैं, देखिए अगर विटामिन D3 की आपकी बॉडी में कमी है तो सबसे इम्पॉर्टेंट कमी इस वजह से हो सकती है क्योंकि अगर आप सनलाइट के एक्सपोजर में नहीं आते हैं। काफ़ी बार देखा जाता है कि आप सनलाइट के एक्सपोजर में भी आते हैं लेकिन स्टिल आपको विटामिन D3 की कमी है। एक्सपोजर से मेरा मतलब ये नहीं है कि अगर आप रोज़ दोपहर की तपती धूप में 12-1 बजे सब्ज़ी लेने या फिर 12-1 बजे अपने काम की तरफ जाते हैं तो आपकी विटामिन D3 की कमी पूरी हो जाएगी। गलत है ये एकदम, यह सोचना भी गलत है। देखिए जो विटामिन D3 की जो कमी है वो इस चीज़ पर भी डिपेंडेंट होती है कि आप रहते कहाँ हैं। काफ़ी जो कंट्रीज़ है, जैसे for an example India, India में सनलाइट जो है वो नॉर्थ साइड बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन when it comes to other states like Maharashtra, वहाँ पर काफ़ी कुछ सिटीज़ हैं जहाँ पर सनलाइट एक्सपोजर थोड़ा कम हो जाता है क्योंकि वहाँ रेनी वेदर बहुत ज़्यादा होता है। तो जो ऐसा टाइम जिस टाइम पर आपका सनलाइट एक्सपोजर, आपको सही समय जो है सनलाइट एक्सपोजर का वो है आपका मॉर्निंग टाइमिंग। आपको मॉर्निंग टाइम में सन एक्सपोजर कैसे करना है वो भी जान लीजिए। आपको मॉर्निंग टाइम में कम से कम कपड़े डालने हैं, मतलब आपकी बॉडी, आपके जो हाथ पैर हैं उनमें अच्छे से सनलाइट एक्सपोज हो सके, मतलब आपकी जो स्किन है वो सनलाइट से विटामिन D3 बना सके, इतना आपको सन का एक्सपोजर अपनी स्किन को देना है। अगर वह आपको नहीं दे रहे हैं तो इस वजह से आपकी विटामिन की डेफिशिएंसी रह जाएगी। तो सबसे इम्पॉर्टेंट, अगर आपकी विटामिन डी की अगर आपको कमी लग रही है तो सनलाइट को एक्सपोज, सनलाइट को अपने स्किन पर एक्सपोज कीजिए। वो आप मॉर्निंग आवर्स और नाइट इवनिंग आवर्स में कीजिए, सनसेट या सनराइज़ के समय पे। बेस्ट is sunrise के टाइम पर आप वॉक के लिए जा सकते हैं और आपको फुल क्लोथ्स, जैकेट वैकेट पहन के नहीं जाना है, कम से कम कपड़े पहन कर जाना है ताकि आपकी जो स्किन है उससे सनलाइट विटामिन डी बना सके। तो सबसे पहला सोर्स मैंने आपको बता दिया। दूसरा, अगर आप सनलाइट नहीं ले पा रहे हैं, आइदर ड्यू टू आपकी जो कंट्री है वहाँ पर सनलाइट नहीं होती है, ज़्यादातर सनलाइट देखने को नहीं मिलती है, या फिर आप ऐसे स्केड्यूल में रह रहे हैं जिसमें आपको सनलाइट एक्सपोजर लेने का समय नहीं मिल पाता है, तो ऐसे समय पर विटामिन d3 की अगर आपको कमी लग रही है तो उस समय पे आपको सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ मानी जाती है वो सप्लीमेंटेशंस मानी जाती है। सप्लीमेंटेशंस मतलब कि ऐसी चीज़ जो आर्टिफिशियल रूप में आपकी body पे दे दी जाए। देखिए, जो विटामिन d3 है वो विटामिन तेरह विटामिन में से सिर्फ एक ऐसा विटामिन है जो body खुद बना रही है और वो सिर्फ सनलाइट को लेकर खुद ही प्रोड्यूस कर रही है। तो अगर विटामिन d3 हमको नेचुरल तरीके से नहीं मिल रहा है तो बेस्ट है कि आप सप्लीमेंट लें। मैं मानती हूँ कि वो आर्टिफिशियल फॉर्म में है और आर्टिफिशियल फॉर्म में अगर आप कोई भी चीज़ लेते हैं तो वो आपकी body पर हार्मफुल इफेक्ट्स करती है, बट अगर विटामिन d3 लेते हैं तो उसका कुछ मेजर साइड इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिलता है। जो विटामिन d3 है वो कुछ फॉर्म्स में मिलता है, जैसे कुछ पिल्स आती है विटामिन d3 की। वो जो विटामिन d3 की पिल्स हैं वो आपको प्रेगनेंसी में अगर आप हैं तो प्रेगनेंसी में आपको बहुत ज़्यादा दी जाती हैं और वो वंस इन अ वीक लेने के लिए बोलते हैं। साथ में विटामिन d3 की कुछ कैप्सूल्स आते हैं और साथ काफ़ी बार देखा गया है कि विटामिन d3 की पिल्स भी आती हैं। तो विटामिन d3 की पिल्स आप ले सकते हैं, कैप्सूल आप ले सकते हैं, या फिर आपको पाउडर्ड फॉर्म में आजकल मिल रहा है विटामिन d3 तो आप वो भी ले सकते हैं। अगर आपको आ, माना जाता है कि अगर आप विटामिन d3 ले रहे हैं तो आपको विटामिन d3 खाना खाने के बाद ही लेना है। तो प्रोबेबली आपको जब भी आप खाना खा चुके हैं उसके बाद आप विटामिन d3 का जो सप्लीमेंट आपको लेना है वो आप ले सकते हैं, either in the form of powder with milk, या फिर आप विटामिन d3 को पिल्स के फॉर्म में, या जैसे भी अगर आपको कैप्सूल सही लग रहे हैं तो आप कैप्सूल के फॉर्म में भी ले सकते हैं। अगर आपको विटामिन d3 कमी है तो आप कुछ एक प्रोडक्ट्स या नेचुरल प्रोडक्ट्स जो हैं वो खा सकते हैं। मतलब कुछ एक फ्रूट्स और वेजिटेबल्स होते हैं जो विटामिन डी रिच होती हैं। वो कौन से प्रोडक्ट्स हैं जिसके अंदर आपको विटामिन d3 मिलेगा, अगर आपको वो जानना है तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है, उसका डिस्क्रिप्शन आपको लिंक में मिल जाएगा। देखिए, बच्चों में ना काफ़ी बार देखा जाता है कि ड्रॉप्स फॉर्म में विटामिन डी दिया जाता है। देखिए, बच्चों की जो ग्रोथ है वो विटामिन d3 पर डिपेंडेंट होती है। तो अगर आपके बच्चे में विटामिन d3 की कमी रहेगी तो आपके बच्चों में बोन बोन रिलेटेड डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, ऑस्टियोमलेशिया हो सकता है, रिकेट्स हो सकता है। तो बेटर है कि अगर आपके बच्चे में इस चीज़ की विटामिन d3 की डेफिशिएंसी है तो आप उसको ड्रॉप्स फॉर्म में आप उस बच्चे को आर्टिफिशियली दे सकते हैं। साथ में आप सनलाइट से एक्सपोज कराइए बच्चे को। और अगर आपका न्यूबॉर्न बच्चा है तो उसको तो वैसे भी सनराइज़ जो है वो उस टाइम पर जो छः से लेकर आठ बजे तक की जो धूप होती है सुबह मॉर्निंग में, वो आपको ज़रूर दिलानी है। अगर आपको विटामिन d3 के बारे में कुछ और जानकारी चाहिए और अगर आपको डेफिशिएंसी है तो आप उसको नेचुरली कौन से फूड प्रोडक्ट से कम कर सकते हैं, विटामिन d3 की जो डेफिशिएंसी है उसको कैसे विटामिन डी को नॉर्मलाइज्ड कर सकते हैं, अगर आपको यह जानना है तो डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक्स दिए गए हैं, आप उसमें देख सकते हैं और आप मेरी नेक्स्ट वीडियो के थ्रू यह जान सकते हैं। धन्यवाद।